भी सामने आया आरोपियों पर एनसे के तहत कारवाई होगी डिजिपी ने ये बयान दिया है तो बतादे कि प्रिशाशन पूरी तरह से अलट पर है और पूरे उत्राखंड में इस वक्त हाई अलट जारी कर दिया गया है हल्दवानी पहुँच रहे हैं तमाम बड़े अधिकारी मुख्या सचेफ डिजिपी एडिजी लॉइन ओडर एपी अंशुमान भी पहुँचे हल्दवानी घटना स्थल का जैजा उनुन लिया इसके साथ ही घायलों से मुलाकात की बातशीत की डिजिपी अभिनव का ये कहन है कि आरोपियों पर एनसे के तहट बड़ी कारवाई की जाएगी सियम धामे के निर्देश पर मुख्या सचेफ से लेकर डिजिपी समय तमाम अलाधिकारी हल्दवानी दौरे पर है मुख्या सचेफ और डिजिपी ने घटना स्थल का जैजा लिया इसके साथ ही घायलों से भी मुलाकात की है अधिक जानकारी दे रही है समधाता हिमान शुशर्मा उतरखंट के चीफ सेकेटरी और इसके साथ ही डिजिपी फिलाल हल्दवानी पहुँचे हैं आप देख सकते हैं डिजिपी अभिनाओ और रादा रतुरी यहां पर आए हैं सिधे तोर पर जाइजा लेने के लिए उनसे बात करेंगे सिधे तोर पर मैम क्या कुछ कहेंगे जिस तरह से घटा करम हुआ हम लोग स्टेट्मेंट आपको देंगे वी पूरा एक बार देख लें पूरा निरिक्षन करके ठाने की बिल्डिंग को फिर से अच्छा से रिकंस्राक्शन करा जाएगा डियम उसमें लगी हुए है और पूरा जो कानून विवस्ता है उसको शांती पूर्ण रखना है यहां पर आपने क्या कुछ अब्जर अब तक किया है क्या कहां कमी र किया है तो अभी सिती थोड़ा तनाफूर्ण है लेकिन यह अंतर्म है और हमने डियम स्पी के साथ और डीजी लॉन ओर हम सब लोगों ने मीटिंग कर ली है और मुझे विश्वा से जल्दी ही शांती व्यवस्ता को बहाल करने के लिए और इस उपद्रव के पीछे जो भी शरालती तैत्व थे अंटी सोशल एलमेंट्स थे उनके खिलाब सकसे सकता हम करवाई करें तो ये थे हमारे साथ डीजी पी अभीनव कुमार जिन्होंने बताया कि मिटिंग उन्हों ली अधिकारियों के साथ बैठक की और जायजा लिया उन्होंने थाने का जिस थाने को ज जा रहे हैं तस्वीर आप देख सकते हैं जायजा लेने के बाद और सिदे तोर पर डीजी पी ने साफ बताया कि जो पुलिस कर्मी घायल है उनसे भी उन्होंने बाचीत की उनसे भी मुलाकात की है और जो भी उपद्रवी होगे उनके खिलाफ सक्त एक्शन लिया जाएगा वीडियो जनरलिस्ट अमित कुमार के साथ हिमान्शु शर्मान न्यूज श्टेट उत्तराखंड हल्दवानी हल्दवानी में हिंसा के बाद फिलहार सितिन यंत्रन में हैं कल जहां से दंगा भड़का था वहां आज के हालात कैसे हैं जैजल या न्यूज स्टेट संबाद अता हिमान्शु शर्माने देखिए इस वक्त हम हल्दवानी की जमा मजजित पर मौजूद हैं ये शेहर की सबसे बड़ी मजजित हैं यहां पर शेहर के इमाम नमाज पढ़वाते हैं और आज शुकरवार है जैसा की जुम्मा है लेकिन हल्दवानी में जिस तरह से उबद्रव हुआ उसके बाद शेहर में कर् तस्वीरे आप देख सकते हैं जमा मजजित की और जमा मजजित शहर के बीचों बीच है जगा जगा चपे चपे पर पुलिस फोर्स तैनात है और साफतार पर ये एलान कर दिया गया है कि कहीं पर भी मजजितों में आज नमाज नहीं पढ़वाई जाएगी ये सबसे बड़ी मजजित है शहर की जमा मजजित जो हलदवानी के अंदर है लेकिन हलदवानी में कल जिस तरह से उबद्रव हुआ और आग जनी की गई सडकों पर वाहनों को जलाया गया पुलिस पर पत्राव किया गया पुलिस की तरफ से भी फाइरिंग की गई और उसके बाद जो हालात पैदा हुए उसको ध्यान में रखते हुए पूरे हलदवानी